पटखनी देने की तैयारी है जो वो की जा रही है। इसके अलावा वर्तमान में जो छन्नी साहू है उनका भी टिकट इस बार काट दिया गया है और यह भी माना जाता है कि टी एस सिंहदेव के समर्थक मानी जाती है, लेकिन उनकी तगड़ी दावेदारी थी और कहीं न कहीं पर उनकी टिकट कट गई। इस पूरे विषय पर हम चर्चा करेंगे मोहन तिवारी हमारे संपादक से। मोहन जी, कैसे समझते हैं हम इन खुज्जी विधानसभा की जो सीट है उस पर? जी
देखिए, खुज्जी विधानसभा सीट ऐसी सीट है कि वहां पर कोई ऐसा अब तक बड़ा जातिवाद वाला कार्ड चला हो ऐसा दिखता नहीं है, लेकिन उस पूरे क्षेत्र में साहू समाज की एक अच्छी बहुलता है। हालांकि राजेंद्र पाल भाटिया वहां से विधायक रह चुके हैं, उससे आप समझ सकते हैं कि किसी वर्ग को कोई ऐसा बेनिफिट नहीं मिला है। लेकिन पिछली बार कांग्रेस ने प्रयोग किया, वहां पर जो किसान आंदोलन चला उस आंदोलन से जो चंदू साहू निकले थे उनकी पत्नी छन्नी साहू को टिकट दिया और अच्छे वोटों से वो जीत हासिल की और इस वजह से आजू बाजू की सीटों में भी कांग्रेस को फायदा हुआ था। लेकिन इस बार छन्नी साहू के साथ जो विवाद जुड़े रहे, उन्होंने सरकार को लेकर भी कुछ टिप्पणी की, प्रशासनिक अधिकारियों से उनका विवाद रहा और इसीलिए टीएस बाबा के खास समर्थक होने के के बावजूद उसकी टिकट छन्नी साहू की कट गई और भोलाराम साहू जो कि विधायक रह चुके हैं वहां से, उनको फिर से उम्मीदवार कांग्रेस ने बनाया है। बीजेपी ऐसे समय का फायदा उठाना चाहती थी और इसीलिए साहू कार्ड उसने खेलते हुए गीता साहू को उम्मीदवार बनाकर सामने किया। इस पूरे क्षेत्र में अगर हम बात करें तो किसानों का मुद्दा प्रमुख रूप से हावी होगा, लेकिन छन्नी साहू का जो विवाद हुआ था वो रेत घाट को लेकर हुआ था, जिसकी शिकायत विधायक ने खुद की थी कि रेत घाट की अवैध उत्खनन हो रहा है, वहां किसी व्यक्ति विशेष का या किसी नेता विशेष के संरक्षण में काम हो रहा है, विधायक की सुनी नहीं जा रही है। तो ये सब मुद्दा भी है कि वहां फरसी के जो, जो घाट है वो और रेत घाट, इसका अवैध उत्खनन चल रहा है धड़ल्ले से। इसके लिए जनता किसको जिम्मेदार मानती है, क्या प्रशासन को मानती है? विधायक ने तो नाराजगी जाहिर कर दी थी, तो ये भी एक अहम मुद्दा है। लेकिन ये पूरा क्षेत्र किसानी क्षेत्र है, साहू मतदाता भी वहां ज्यादा है, किसान को कांग्रेस ने जो एक तरीके से अपने ओर किया हुआ है तो वो भी मुद्दा काम करेगा। तो ये सारे मुद्दों के बीच खुज्जी विधानसभा का चुनाव होगा। जी।
बिल्कुल, साहू बहुल क्षेत्र भी है खुज्जी और अधिकांश वहां पे साहू जो समाज के लोग का रहा है। इस बार दोनों समाज, साहू समाज के प्रतिनिधित्व को दिया गया। भोलाराम साहू से बात करें और उधर से भाजपा से भी साहू समाज के ही प्रत्याशी को टिकट दिया गया, गीता साहू को।
गीता साहू।
तो निश्चित रूप से क्या ये जब साहू समाज के दो बड़े दिग्गज जब आपस में चुनाव लड़ेंगे तो क्या लगता है कि जीत किसकी होगी? क्योंकि साहू बहुल क्षेत्र है, साहू समाज भी कंफ्यूज होगा, इवन जो ग्रामीण है वो भी। और वहां पर अगर बात करें तो भाजपा का लगभग जो वोटों का प्रतिशत कम दिखा है, 25 प्रतिशत पिछले अगर 2013 से 2018 तक का अगर हम बात करें, कांग्रेस को लगभग 75 से 78 परसेंट के आसपास जो है वो मतदाता या वोट मिले हैं। 2003 की बात करें तो बीजेपी से राजेंद्र पाल भाटिया जीते थे, उसके बाद लगातार तीन बार 2008 में भोलाराम साहू और 2013 में फिर से भोलाराम साहू और इस फिर से एक बार 2018 में छन्नी साहू को टिकट दिया गया था और उन्होंने भी जीत हासिल की थी। इस बार फिर से भोलाराम साहू को दिया गया है। तो साहू समाज के वोटर ज्यादा हैं, इसलिए साहू समाज के लोगों को प्रतिनिधित्व दिया जा रहा है। कैसे देखते हैं मोहन इसे?
हाँ बिल्कुल, देखिए पूरे पूरे प्रदेश में का कांग्रेस ने यह प्रयोग किया है।
हाँ हाँ हाँ।
कहा यह जा रहा था कि अरुण साव जैसे ही अध्यक्ष बने हैं तब से साहू समाज का झुकाव थोड़ा बीजेपी की तरफ हुआ है। नरेंद्र मोदी भी इसके एक बड़े कारण हैं, पिछड़ा वर्ग के वो नेता माने जाते हैं और वो प्रधानमंत्री बन गए, तो साहू समाज का झुकाव थोड़ा बीजेपी की ओर है। इन सब बातों को देखते हुए कांग्रेस इस बार जो प्रयोग कर रही है उसमें साहू प्रत्याशियों को खास तवज्जो।